सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पे। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है वो आप सभी की SOCIAL SCIENCE यानी सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड दोस्तों है। और यहाँ पर मैं आप सभी के लिए बहुविकल्पी क्वेश्चन, टॉप क्लास के बहुविकल्पी क्वेश्चन यानी जितने भी मैं हर एक सब्जेक्ट के बहुविकल्पी क्वेश्चन आप सभी को बताऊंगा दोस्तों, उतने आपके बहुविकल्पी जरूर से जरूर तैयार होने चाहिए। मतलब एक सब्जेक्ट के आपको मैं सौ से लेकर के डेढ़ सौ तक बहुविकल्पी क्वेश्चन बताऊँगा और वो बहुविकल्पी जो होंगे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और उसी में से पूछे जाएंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो बहुविकल्पी हैं लगभग के जो हैं प्रीवियस में पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, जितने भी बहुविकल्पी हैं लगभग जो है दोस्तों प्रीवियस में पूछे गए हैं। इसी वजह से मैं आप सभी से बोलता हूं कि बहुविकल्पी आप लोग जितने मैं बताऊंगा सौ से डेढ़ सौ हर एक सब्जेक्ट के, वो आप अच्छे से अच्छे तैयार कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक सोशल नेटवर्किंग को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से आप सोशल नेटवर्किंग को फॉलो कर लें अगर आप यूज करते हैं सोशल नेटवर्किंग को तो। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पर बहुविकल्पी यानी वस्तुनिष्ठ यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या हो जाएगा साथियों, पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि गुप्त वंश का संस्थापक था, गुप्त वंश का संस्थापक था दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताइए इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा अगर आपको पता है तब, वरना मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option number, option number C के साइड चला जाएगा श्रीगुप्त, सी के साइड चला जाएगा श्रीगुप्त हो जाएगा हमारा राइट आंसर। जी हाँ दोस्तों, श्रीगुप्त हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। अगला दोस्तों देखते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, सेकंड नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि बुद्ध चरित्र के लेखक थे, बुद्ध चरित्र के लेखक थे। तो यहाँ पर दोस्तों अश्वघोष थे, अश्वघोष थे, नागार्जुन थे, कालिदास थे या फिर चरक थे। तो दोस्तों जल्दी से बताइए सेकंड नंबर का राइट आंसर। जी हाँ दोस्तों, सेकंड नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी हाँ दोस्तों जल्दी से बताइए अगर आपको पता है तब, वरना जो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा। बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए अश्वघोष हो जाएगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा यानी कि थर्ड नंबर क्वेश्चन हमारा हो जाएगा कि शून्य के आविष्कारक, शून्य के आविष्कारक थे आर्यभट्ट थे, भास्कर थे, सीवी रमन थे या फिर वराह मिहिर थे। तो जल्दी से बताएंगे सभी साथी, जिन साथियों को आंसर पता है जल्दी से बताइए, वरना जो इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा शून्य के, शून्य के आविष्कार तो लगभग सभी को पता ही होगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आर्यभट्ट। यहाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आर्यभट्ट हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम। अगला जो क्वेश्चन हमारा दिया गया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो है ही, साथ में पूछा भी जाता है दोस्तों। ये हर्ष चरित्र के लेखक हैं बाणभट्ट हैं, हर्षवर्धन हैं, वेंग शोंग हैं या फिर कालिदास हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो फोर्थ नंबर यानी हर्ष चरित्र के जो लेखक थे इनकी आप लोगों ने थ्योरेटिकल क्लास में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, हर्ष चरित्र के लेखक बाणभट्ट, हर्ष चरित्र के लेखक बाणभट्ट, हर्ष चरित्र के लेखक बाणभट्ट, बहुत छोटी क्लास से आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर साथियों जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, क्या हो जाएगा, बाणभट्ट हो जाएगा हमारा राइट आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, फाइव नंबर क्वेश्चन। पाँच नंबर क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों कि चंदेल शासकों की राजधानी थी, उज्जैन थी, धार थी, खजुराहो थी, कन्नौज थी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग जल्दी से बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जी हाँ साथियों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी साथी जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे साथी हैं जिनको पता होगा, बिल्कुल आंसर इनको पता होगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर, यहाँ दोस्तों ऑप्शन नंबर शाह हो जाएगा खजुराहो, ऑप्शन नंबर शाह हो जाएगा खजुराहो हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है, खजुराहो हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, छः नंबर क्वेश्चन। छः नंबर क्वेश्चन साथियों दिया गया है कि दास वंश कहा जाता है, दास वंश कहा जाता है, चंदेल को कहा जाता है, गुलाम वंश को कहा जाता है, मंगोल साम्राज्य को कहा जाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों दास वंश जो होता है वो बेसिकली गुलाम वंश को कहा जाता था, ठीक है, क्योंकि गुलाम वंश जो था वो गुलाम दास, जैसा कि आपको पता नाम से ही पता चल रहा, गुलाम किसी का गुलाम होना, दास किसी का दास होना, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी गुलाम वंश को कहा जाता था दास वंश। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, सात नंबर क्वेश्चन दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, very very most important question साथियों ये भी है। क्वेश्चन दिया गया है कि गुलाम वंश का अंतिम शासक था, गुलाम वंश का अंतिम शासक था, तो अंतिम शासक कौन था, फिरोज शाह था, गयासुद्दीन बलबन था, या कैकुबाद था, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैकुबाद। जी हाँ दोस्तों कैकुबाद। अगर आपने इसको अच्छे से नहीं पढ़ा है तो आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, और जितने भी विकल्प आपको बताए जा रहे हैं वो अपने अपने दिमाग में आप लोग दोस्तों बैठा लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। आपने अपने दिमाग में अगर आप बैठा लेंगे तो निश्चित तौर पे आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन नहीं छूटेंगे। जैसा कि आपको पता है कि ये जो पेपर होता है ये बेसिकली हमारा पचास नंबर का पेपर होता है, और दोस्तों यहाँ पर क्या होता है चौबीस नंबर पे आपका बैक लग जाता है दोस्तों, ठीक है, चौबीस नंबर पे आपका बैक लग जाता है, जिसमें से आपके चौदह क्वेश्चन जो होते हैं, चौदह क्वेश्चन जो होते हैं दोस्तों वो बहुविकल्पी होते हैं, मतलब चौदह नंबर आप बहुविकल्पी से गेन कर लोगे, पा लोगे, ठीक है। तो इस वजह से मैं आप सभी से बोल रहा हूँ कि जितने भी यानी कि जैसे प्रारंभिक शिक्षा हो गया, वर्तमान भारतीय समाज हो गया और प्रारंभिक शिक्षा हो गया, ये दोनों जो ये और एक सामाजिक विज्ञान, ये आपका जो टेस्ट ये जो आपका बहुविकल्पी क्वेश्चन चल रहा है ये सब्जेक्ट, ठीक है, तीनों सब्जेक्ट क्या होती है पचास पचास नंबर के होते हैं, इस वजह से तीनों सब्जेक्ट में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। मैथ इंग्लिश हो गई, आप हाँ मान सकते हैं कि हाँ एक बार आप पच्चीस नंबर या बारह नंबर तक क्या होता है, बारह नंबर तक बैक होता है, तो यहाँ पर मान सकते हैं कि अगर आप इंग्लिश मैथ में होते हैं तब आप वहाँ पर आराम से बारह से पंद्रह नंबर पा सकते हैं दोस्तों, बारह से पंद्रह नंबर निश्चित रूप से पा सकते हैं। लेकिन इनमें पच्चीस नंबर पाने में क्या होता है, कभी-कभी इसमें एक तो कठिन सब्जेक्ट होती हैं और इनको अच्छे से दिमाग में बैठती नहीं पहली बात तो, और इनको इसी वजह से मैं आप सभी से बोलता हूँ कि इन पे ज़्यादा लोग आप लोग फोकस करके चलिए, इस पर आप लोग ज़्यादा से फोकस करके चलिए, क्योंकि आपको पता है ना टाइम तो बचा नहीं है, टाइम तो बिल्कुल भी बचा नहीं है। इकतीस दिन की रणनीति जैसी आपके लिए चलाई जा रही है और अभी मैं आपको दो तीन क्लासें और दो क्लासें और लगभग बढ़वाऊंगा, ठीक है। अभी आपकी पाँच ही पाँच या छः क्लासें ऐसे समथिंग चल रही हैं, एक नौ बजे चल रही है, एक ग्यारह बजे चल रही है, एक दो बजे चल रही है और एक क्लास आपकी छः बजे चल रही है, एक क्लास आपकी आठ बजे चल रही है। ये classes आपकी चल रही हैं और अभी आपका दो से लेकर के छः के बीच में अभी एक क्लास और डाली जाएगी। बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना, अच्छे से तैयारी करना है बस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कैकुबाद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा तो साथियों देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आठ नंबर दिया गया है कि मौसम संबंधी घटनाएं वायुमंडल की किस परत में घटित होती हैं। मौसम संबंधी घटनाएं जो होती हैं वो वायुमंडल की किस परत में घटित होती हैं। तो समताप मंडल हो जाएगा, क्षोभ मंडल हो जाएगा, आयन मंडल हो जाएगा या बहिर्मंडल हो जाएगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो आप सभी को पता ही है। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन तो जितने भी साथी ऑप्शन नंबर बाय आंसर दे रहे हैं क्षोभ मंडल, उन सभी का आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा, क्षोभ मंडल हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है दोस्तों, क्षोभ मंडल हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु दाब को मापने की इकाई। वायु दाब को मापने की इकाई है मिलीबार है, सेल्सियस है या फिर केल्विन है या एम्पियर है। तो वायु दाब जैसा कि आपको पता है, वायु दाब मापने की जो इकाई होती है वो मिलीबार होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, मिलीबार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, मानसूनी हवाओं की दशा में परिवर्तन होता है। मानसूनी हवाओं की दशा में परिवर्तन होता है चौबीस घंटे में होता है या फिर छः घंटे छः माह में होता है, तीन माह में होता है या बारह घंटे में होता है। तो दोस्तों जो मौसमी हवाएं होती हैं, मौसम के हिसाब से जो हवाएं चलती हैं, ठीक है, मौसम के हिसाब से जो हवाएं चलती हैं वो छः महीने पर, यानी छः महीने पर बदलती हैं दोस्तों, ठीक है, छः माह में परिवर्तित होती हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी के साइड चला जाएगा। जितने भी साथी ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं मतलब उन्होंने कभी न कभी अच्छी से अच्छी तैयारी की है या फिर अपने छोटी क्लासों में अच्छे से पढ़ा है, क्योंकि सारा कुछ यहाँ पर जितना भी कोर्स होता है सारा छोटी क्लासों वाला ही कोर्स होता है, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा कि गर्म तथा ठंडी धाराओं के मिलने के स्थान पर उत्पन्न होती है। गर्म और ठंडी धाराओं के मिलने के स्थान पर उत्पन्न होती है प्लैंकटन धारा, सार गैसम धारा या सार गैसम घास या जलकुंभी या गाजर घास। तो जल्दी से बताएं दोस्तों, ये अगर आपको पता है तो आप अच्छे से दे देंगे आंसर। तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि गर्म और ठंडी धाराओं के जो मिलने का स्थान पर उत्पन्न होती है वो क्या होती है, प्लैंकटन धारा होती है, प्लैंकटन धारा होती है। ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साइड चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों। साथियों बारह नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका। बारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है बारह नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि नाग भारतीय नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? भारतीय नागरिकों को कितने मूल अधिकार जो हैं वो प्राप्त हैं? तो भारतीय नागरिकों नागरिकों को दोस्तों कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? छः मूल अधिकार प्राप्त हैं। जितने भी साथी छः आंसर दे रहे हैं, सही आंसर दे रहे हैं, उन सभी का आंसर एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 पारित हुआ 15 अप्रैल 2005 को, 15 जून 2005 को, 15 अगस्त 2005 को या 15 सितंबर 2005 को। दोस्तों डेट याद करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन यहाँ पर जो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, जैसा कि 2005 से ही निश्चित रूप से हमें पता चल रहा है कि हाँ ये 2005 तो होगा, कंफर्म हो जाएगा, लेकिन अब डेट नहीं कंफर्म हो पा रही है। डेट क्यों नहीं कंफर्म होगा? क्योंकि अप्रैल, जून, अगस्त, सितंबर, ये आपको चार महीने दिए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था, पारित हुआ था। तो ये दोस्तों मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंद्रह जून दो हज़ार पाँच। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह जून दो हज़ार पाँच हो जाएगा राइट आंसर, पंद्रह जून दो हज़ार पाँच हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन दिया गया है कि सूफी संप्रदाय के धर्म उपदेशक कहलाते थे। सूफी संप्रदाय के धर्म उपदेशक कहलाते थे, सूफी कहलाते थे, जराफ कहलाते थे, या फिर पीर कहलाते थे, या खान शामा कहलाते थे। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा, सूफी संप्रदाय के लोग जो धर्म उपदेश उपदेशक जो कहलाते थे वो पीर कहलाते थे, पीर बाबा, ठीक है, सूफी संप्रदाय पीर बाबा, जैसा कि आपको पता भी होगा, ठीक है, काफ़ी सारे धर्मस्थल होते हैं पीर बाबा के नाम से। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीर, ठीक है, पीर हो जाएगा। अगला देखते हैं हम लोग दोस्तों, करेक्ट आंसर देखते हैं हम लोग पंद्रह नंबर क्वेश्चन। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा हरित क्रांति, ठीक है दोस्तों, पंद्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई? 1907 में हुई थी, 1960 में हुई थी, 1910 में हुई थी, उन्नीस दो हज़ार ग्यारह में हुई थी। दोस्तों इसका मैं राइट आंसर आपको नहीं बताने वाला हूँ, इसका मैं राइट आंसर आपको नहीं बताने वाला हूँ, इसका तो राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ही देना है। ये तो कंफर्म है कि आपको पता ही होगा, इस वजह से आपको लाइव चैट में तो देना ही देना। लास्ट में आप लोग जैसे वीडियो खत्म होती है उसके बाद आप कमेंट बॉक्स में भी एक कमेंट डाल दीजिएगा, ठीक है, किसमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दें। सभी साथी जाएं पीछे बैक कमेंट बॉक्स से जल्दी से पीछे आप सभी साथी जाएं और जल्दी से वीडियो को लाइक करके फटाक से फिर आ जाएं, ठीक है दोस्तों। सभी साथी जाएँ, दो सेकंड लगता है वीडियो को लाइक करने में। आप सभी के लिए ये वीडियो है तो आपका तो फर्ज ही बनता है, ये वीडियो आपका है मेरा नहीं, आपका वीडियो है तो आपका तो फर्ज बनता है कि आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, ठीक है। सभी साथी जाएँ, जल्दी से लाइक करके फटाक से आ जाएँ। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत बढ़िया, सभी साथी आ गए लाइक करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सोलह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति संबंधित है कृषि के व्यापारीकरण से, या फिर पशुधन से, या कृषि उत्पाद में आत्मनिर्भरता से, या कृषि उत्पादन वृद्धि से। तो दोस्तों यहाँ पर 16 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा, 16 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा option number B correct answer हो जाएगा। Option number B correct answer हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कृषि उत्पादन में आत्मनिर्भरता से ऑप्शन नंबर बी के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साइड चला जाएगा। अब मैं आपको बता दूं जो यहाँ से आपके क्वेश्चन शुरू होते हैं दोस्तों, वो सारे के सारे क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चन 2015 और 16 में पूछे गए क्वेश्चन हैं। 2015 और 16 में पूछे गए क्वेश्चन, मतलब यहाँ से तो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू होते हैं, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू होते हैं। क्यों? क्योंकि प्रीवियस में पूछे गए क्वेश्चन है दोस्तों, तो इंपॉर्टेंट तो बनते ही बनते हैं। 17 नंबर क्वेश्चन आपका दोस्तों हो जाएगा कि चोल काल निर्मित सर्वोत्कृष्ट प्रतिमा है, विष्णु की है, नटराज की है, भगवान वेंकटेश्वर की है, या फिर भगवान बुद्ध की है। तो 17 नंबर का राइट आंसर आप सभी साथी बताएंगे। तो 17 नंबर चोल काल निर्मित सर्वोत्कृष्ट प्रतिमा है, तो सर्वोत्कृष्ट प्रतिमा जो थी वो किसकी थी? नटराज की थी। नटराज ले आप लोगों ने देखा होगा, नटराज का आप कोई डिब्बा खरीदिए पेंसिल वगैरह का, तो उसमें बना होता है नटराज, ठीक है, एक नर्तकी टाइप में बनी होती है नटराज में, गोले में, ठीक है। नटराज सभी को पता है, वैसे कोई बताने की जरूरत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 18 नंबर क्वेश्चन। 18 नंबर क्वेश्चन दोस्तों ये भी हमारा 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वह सुल्तान जिसने कारखानों को इक्ता नाम दिया, वह सुल्तान जिसने कारखानों को इक्ता नाम दिया, फिरोज तुगलक, इल्तुतमिश या बलबन या मोहम्मद तुगलक। तो दोस्तों यहाँ पर जो पंद्रह, जो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा, जो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी इल्तुतमिश हो जाएगा, इल्तुतमिश हो जाएगा हमारा राइट आंसर। ये क्वेश्चन दोस्तों 2015 में पूछा गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला भी जो हमारा क्वेश्चन है वो भी 2015 में पूछा गया है। अगला जो क्वेश्चन है वो भी हमारा 2015 में पूछा गया है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन क्या दिया गया है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा स्थित है, दिल्ली में स्थित है, लाहौर में स्थित है, अजमेर में स्थित है, काबुल में स्थित है। तो जल्दी से बताइए सभी साथी जिनको पता है, ये तो क्वेश्चन देखिए, जो क्वेश्चन मुझे पता है कि आप सभी को पता है उसका मैं आपसे पूछ लेता हूँ, वरना मैं आपको बता देता हूँ राइट आंसर, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए आप इसको मॉक टेस्ट मत समझिए, ये मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ बहुविकल्पी के तौर पर, इसको मैं आपको बहुविकल्पी के तौर पर बता रहा हूँ। जब मॉक टेस्ट होगा तब आपको 5 से 10 सेकेंड का टाइम जरूर से जरूर दिया जाएगा एक क्वेश्चन से दूसरे आंसर के बीच में, ठीक है। क्वेश्चन पूछने के बाद आंसर आपके जवाब लेने के लिए 10 सेकंड का टाइम आपको जरूर से जरूर मिलेगा। लेकिन अभी मॉक टेस्ट तो है नहीं, अभी तो हम लोग सिर्फ क्वेश्चन ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये भी जो हमारा क्वेश्चन है ये भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, very very most important question है। तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो दोस्तों है वो कहाँ पर है? तो वो अजमेर में है। कहाँ है दोस्तों? अजमेर में, यानी ऑप्शन नंबर सी के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साइड चला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अजमेर में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिजरी संवत चलाया गया। हिजरी संवत जो था वो चलाया गया था किसके द्वारा चलाया गया था? बाबर के द्वारा चलाया गया था, हुमायूं के द्वारा चलाया गया था, अकबर के द्वारा चलाया गया था या शाहजहां के द्वारा चलाया गया था? तो दोस्तों जो हिजरी संवत है वो चलाया गया था अकबर के द्वारा। जो हिजरी संवत चलाया गया था वो अकबर के द्वारा चलाया गया था। और ये दोस्तों क्वेश्चन 2015 में पूछा भी गया था। ये क्वेश्चन आपका 2015 में पूछा भी गया था। और किसने चलाया था हिजरी संवत? तो अकबर द्वारा चलाया गया था ये हिजरी संवत। ओके, अगला क्वेश्चन हमारा बनता है साथियों, अगला क्वेश्चन जो बनता है वो भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है कि खानवा युद्ध के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र स्थित है। खानवा युद्ध के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र स्थित है दिल्ली में, सोनीपत में, आगरा में, फतेहपुर सीकरी में। ये भी क्वेश्चन दोस्तों 2015 में पूछा गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को आंसर फटाफट से बताना है, आप सभी को आंसर फटाफट से बताना है। यानी खानवा का युद्ध, खानवा का जो युद्ध हुआ प्रसिद्ध है, युद्ध के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र है, ठीक है। तो 21 नंबर का दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वो फतेहपुर सीकरी हो जाएगा, फतेहपुर सीकरी हो जाएगा हमारा राइट आंसर, यानी ऑप्शन नंबर दा के साइड चला जाएगा, ऑप्शन नंबर दा के साइड चला जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों जो है वो भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, वो भी 2015 में क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन क्या है आइए देखते हैं। मराठों की स्वतंत्रता, मराठों की स्वतंत्रता के युद्ध का नेतृत्व किया दुर्गादास ने, ताराबाई ने, अहिल्याबाई ने या जीजाबाई ने। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया साथियों, सभी आंसर, मतलब आपको इसमें से आधे क्वेश्चन, आधे से ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको पता है दोस्तों, आधे से क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको पता है, बस रिवीजन करने की ज़रूरत है, मोटिवेट करने की ज़रूरत है। मतलब आप अच्छे से अच्छे तैयारी करते रहिए और ये मत सोचिए कि हाँ सर अभी जैसे आप लोग टेंशन ले रहे हो कि हाँ सर अरे क्या पढ़ना है जल्दी जल्दी, अभी एक इकतीस दिन का टाइम बचा हुआ दोस्तों, जल्दी से बताइए सर क्या पढ़ना है, जल्दी से बताइए सर क्या पढ़ना है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट तो ऐसे भी कमेंट करते हैं कि सर जल्दी से जल्दी से वीडियो को जल्दी से खत्म करिए सर, छोटी सी वीडियो बनाया करिए। देखिए छोटी सी वीडियो अगर हम बनाएंगे तो ये आपका जो कोर्स है साथियों, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था, आपका जो ये कोर्स है बहुत ज़्यादा है, इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला है। मतलब अगर आपको इतनी ज़्यादा वीडियो और इतनी लंबी लंबी वीडियो हम नहीं देंगे तो आपका कोर्स भाइयों 3 मंथ में भी नहीं ख़त्म हो पाएगा, ठीक है। इसी वजह से हम आपको थोड़ा सा लंबी वीडियो देते हैं, लगभग 20 मिनट से प्लस वीडियो देते हैं, 20 मिनट से प्लस वीडियो ही देते हैं ताकि आपका अच्छे से कवर हो जाए जल्दी से। मैथ की तो वीडियो आपको लगभग 1 घंटे की मिलती है, इंग्लिश की वीडियो तो लगभग 1 घंटे की मैं दिलवाता हूँ आप सभी को वीडियो, ठीक है। लेकिन जो ये वीडियो है आपको 20 मिनट से अगर प्लस मिलेंगे तब भी आपका काम हो जाएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है दोस्तों लगभग वीडियो आपको आ, मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देने की कोशिश करूँगा, क्योंकि इसमें क्वेश्चन ज़्यादा कवर हो जाते हैं, क्वेश्चन जो इसमें होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कवर होता हो जाते हैं। और आपका तो एक फ़र्ज़ बनता है दोस्तों, बस आपका एक ही फ़र्ज़ बनता है, वो आपको पता है क्या बनता है, वीडियो को लाइक करना बनता है, वीडियो को लाइक करना बनता है, बस आपका एक ही फ़र्ज़। मैं आपसे एक ही बात कहता हूँ और एक ही चीज़ मैं आपसे मांगता हूँ, चाहे आप इसको फीस समझ लीजिए या फिर कोई पेड वर्जन समझ लीजिए, ठीक है। तो इससे मैं आपको सिर्फ एक ही चीज़ मांगता हूँ, वो है वीडियो को लाइक करना। उसके अलावा मैं आपसे कुछ नहीं मानता हूँ कि आप पैसे पेड करिए, बिल्कुल भी आप पैसे पेड करिए। अभी एक लड़के ने पैसे पेड किया था तो उसको उससे मैंने कॉन्टैक्ट किया और उसके मैंने पैसे लौटाए दोस्तों, ठीक है।
तो चलिए 22 नंबर जल्दी से, 22 नंबर क्या हो जाएगा राइट आंसर? मराठों की स्वतंत्रता के युद्ध का नेतृत्व किया था, किसने किया था? तो ताराबाई ने किया था, ठीक है। जितने भी साथी ऑप्शन नंबर का आंसर दे रहे हैं उन सभी का आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा, ताराबाई हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है, ताराबाई हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों यहाँ पर हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, और ये भी क्वेश्चन हमारा 2015 में, यानी यहाँ से लगातार क्वेश्चन 2015 में पूछे गए हैं, और एक मैंने साथ देखा था लास्ट में क्वेश्चन ऐसा था जो 2016 में पूछा गया था, यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ठीक है। तो यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा आंग्ल इंडियन सदस्यों को मनोनीत करने की संख्या है, मनोनीत करने की संख्या है 2 है, 4 है, 5 है, 11 है। तो आंग्ल इंडियन सदस्यों की जो मनोनीत करने की जो संख्या है दोस्तों वो है 2 संख्या, मात्र 2 संख्या है, ठीक है। कितनी संख्या है? 2 संख्या है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 24 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, ये भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। सर्वोच्च न्यायालय को अपने फैसलों को बदलने का अधिकार है, बदलने का अधिकार नहीं है, बदलने का अधिकार केवल मुख्य न्यायाधीश को है, बदलने का अधिकार केवल न्याय मंत्रालय को है। तो दोस्तों 24 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बदलने का अधिकार है, यानी जो सर्वोच्च न्यायालय को अपने फैसले का जो है बदलने का पूरा अधिकार है, यानी option number A correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों 2015 में पूछा गया, ये भी क्वेश्चन है। तो 25 नंबर क्वेश्चन क्या हो जाएगा, कौन सा मौलिक अधिकार सर्वाधिक विवाद का विषय रहा है? कौन सा मौलिक अधिकार ऐसा है जो सर्वाधिक विवाद का विषय रहा? एकता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार या धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। दोस्तों ये क्वेश्चन तो मुझे कंफर्म है, ये क्वेश्चन तो मुझे कंफर्म है कि सभी को पता होगा। आजकल जितने भी घर में वाद विवाद हो रहे हैं, भाई भाई में वाद विवाद हो रहा है, बहन बहन में वाद विवाद हो रहा है, पड़ोसी और पड़ोसी से वाद विवाद हो रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ वाद विवाद किसके कारण हो रहा है? संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, यानी ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर हो। जितना भी वाद विवाद आज होता है तो वो सिर्फ और सिर्फ संपत्ति को लेकर ही होता है। अगर आप इनडायरेक्टली कहीं पर वाद विवाद कर रहे हैं तो वो भी एक अपने और दूसरे के बीच में ही कर रहे हैं, मतलब अपनापन जनाने के लिए कर रहे हैं। संपत्ति का अधिकार हो जाएगा, ठीक है, कि हमको ये चीज़ मिल जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, हमको ही मिलनी चाहिए ये चीज़, ठीक है, तो संपत्ति का अधिकार ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन तो सभी से हो जाएगा, कंफर्म है मुझे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है 26 नंबर। 26 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि वह बजट जिसमें आय व्यय बराबर होता है, जीरो आधारित बजट में, घाटे के बजट में, संतुलित बजट में या बजट बचत बजट में, बचत बजट में। तो दोस्तों यहाँ पर 26 नंबर जो हो जाएगा वह बजट, वह बजट जिसमें आय व्यय बराबर होता है, किसमें आय व्यय बराबर होता है, यानी आय भी बराबर होता है, व्यय दोनों बराबर होते हैं, मतलब दोनों संतुलित होते हैं, दोनों बराबर हो गए मतलब संतुलित है, ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि जो केमिस्ट्री में होता है क्या करते हैं हम लोग, संतुलित करते हैं, ठीक है, संतुलित करते हैं। तो संतुलित करने के लिए दोनों तरफ बराबर करते हैं हम वैल्यू को, ठीक है, दोनों तरफ हम वैल्यू को बराबर करते हैं तो वही होता है, मतलब संतुलित करना बराबर करना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा, संतुलित बजट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों जो है वो भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है कि दामोदर घाटी योजना से संबंधित है पश्चिम बंगाल, बिहार तथा पश्चिम बंगाल, या फिर असम या फिर बिहार। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा, 27 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पश्चिम बंगाल और बिहार, यानी option number B correct answer हो जाएगा। Option number B correct answer हो जाएगा बिहार और पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन दोस्तों 28 नंबर जो है वो भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया गया है साथियों कि छः महीनों की रात और छः महीनों का दिन होता है उत्तरी ध्रुव वृत्त पर, उत्तरी व दक्षिणी ध्रुव वृत्त पर, दक्षिणी ध्रुव वृत्त पर या केवल दक्षिणी ध्रुव वृत्त पर। तो ये क्वेश्चन दोस्तों हम लोग बहुत छोटी क्लास से पढ़ते हैं, क्लास फोर्थ से पढ़ते आए हैं क्वेश्चन, ये क्लास फोर्थ से पढ़ते आए हैं 28 नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तरी ध्रुव वृत्त पर, उत्तरी ध्रुव वृत्त पर हो जाएगा, यानी option number option number option number A के साइड चला जाएगा। बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि तीन ओर से घिरा पृथ्वी का भाग कहलाता है। तीन ओर से घिरा पृथ्वी का भाग कहलाता है, पठार कहलाता है, सिंधु पंख कहलाता है, महाधा महासागर धारा कहलाता है या प्रायद्वीप कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी को कंफर्म होगा। 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों क्या कहलाता है? प्रायद्वीप कहलाता है, यानी तीन ओर से घिरा पृथ्वी का भाग जो होता है वो प्रायद्वीप कहलाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग, thirty number question. Thirty number question भी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि मूंगफली की खेती के लिए अधिक उपयुक्त मिट्टी है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बढ़िया है। इसको तो मैंने आपको अच्छे से बताया। जब मिट्टी के प्रकार वाला वीडियो है, आप लोग मिट्टी के प्रकार आप लोग साइंस में जाइए, साइंस के प्लेलिस्ट में जाइए, सबसे पहला या दूसरा तीसरा वीडियो है, आप लोग जाइए मिट्टी का प्रकार, अगर वो वीडियो आप लोग देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ गया कि कौन सी फसल किस में उगाई जाती है। ठीक है, तो मूंगफली की खेती के लिए अधिक उपयुक्त मिट्टी है, काली मिट्टी है, लाल मिट्टी है, लेटराइट मिट्टी है, चिकनी मिट्टी है। तो दोस्तों इसका तो आंसर जितने भी साथियों ने उस वीडियो को देखा है वो सभी आंसर देंगे, जितने भी साथियों ने उस वीडियो को देखा है वो सभी आंसर देंगे। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, काली मिट्टी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा काली मिट्टी। अगला क्वेश्चन जो है वो भी 2015 में क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया है कि सर्वाधिक लवणता वाला सागर है, सर्वाधिक लवणता वाला लक्षणता वाला लक्षणता वाला सागर है, कैस्पियन सागर, लाल सागर, मृत सागर या भूमध्य सागर। तो दोस्तों जल्दी से बताइए 31 नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा अगर आपको पता है तब। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं सर्वाधिक लक्षणता वाला सागर जो है वो है मृत सागर, मृत सागर है। Option number C correct answer हो जाएगा।
अगला दोस्तों क्वेश्चन बनता है 2016 में पूछा पूछा गया क्वेश्चन है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से अब जो आगे के क्वेश्चन मैं कराऊंगा वो सारे के सारे 2016 में पूछे गए हैं, वो सारे के सारे 2016 में पूछे गए हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए जल्दी से बताइए, क्वेश्चन हमारा दिया गया कि अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आप सभी को अच्छे से पता भी है ये क्वेश्चन, बहुत बढ़िया। चलिए दोस्तों देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बा के साइड चला जाएगा। तो दोस्तों ये थे आप सभी के क्वेश्चन, ये थे आप सभी के क्वेश्चन। और जो भी साथी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए, यार इतनी मेहनत आप सभी के लिए की जा रही है, इतनी मेहनत आप सभी के लिए की जा रही है, तो आपका तो फ़र्ज़ बनता है वीडियो को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को लाइक करना तो बनता ही बनता है दोस्तों। ठीक है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्त सहपाठियों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, साथ में आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों, चैनल को तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से एक नए क्लास के साथ दोपहर के दो बजे, दोपहर के दो बजे मिलते हैं। तब तक के लिए thank you so, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।